मंग ये वीरे, मुझे कहानी सुने बिना नीन नहीं आती मैं कहानी सुनाओंगा तो सोजेगी ये न कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुठ हो रहे थे सिवाए एक शक्स के क्यूंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं है उसका नाम था मंगा अके घर के किसी स्यानी आदमी को बला लूँ स्याना ही हो जी मैं वो तो उस दिन ऐसी बच्चों के साथ थोड़ा हो जिन्दगी की हर दौड में अबबल यो रिजिक्टिद परिवार का सबसे लाइक लाडला ताम दाम कुछ करना ने सारा दिन जरते रहना बस हाथों का तो पता नहीं पर उसके पैरों में जादू था पैसे नहीं ले सकते जी डादी कैती है इस से शफा चली जाती है क्या तुम नोकरी करोगे बंदूग मिलेगी जी तो धंडा बगएड़ा अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वह और एक दिन उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई राजकुमारी कॉट सर्गी तो शे कानी सुनी है चुप चुप सुन नेनों से बढ़ ले आपके गाव में दिल लग गया जी राजाती लड़कियों को ना रोपने से सर फट जाते हैं नकुगडाई है वे मार रही कहानी राजकुमारी शुरू की है तो तो शेह कातम करनी चाहिए मैं अपनी पोती का रिष्टा एक अंग्रेज के नौकर से कर दूँ नहीं जी आपको गलत सहमी हुई है जी अंग्रेज बुरे लोग नहीं है वार राजा के हुकम के मुताबिक आप सब को दौख खाली करना पड़ेगा कान्दी जी ने कहा है कानून से बढ़ कर कुछ नहीं होता है कानून से बढ़ा काजा होता है लाला जी सारा कुछूर मंगे का है बहुत बुरा किया मंगे ने मैं मंगे नहीं शट दूखा दिया उने हमको तुझे या लगता है? तुम लोग की तकलीफ का असास नहीं है? अगर तुझे तकलीफ का हसास था नहीं, तो अंग्रेजों के तल्वेना चाड़ता तू? तू बड़ा मतलब ही निकला मंगे हैं? तू सच में फिरंगी होके रहे हैं? वुझे तु जावड़ा है, जैसे कुट ऐसा दिखाने का meta! थुझे खातर लड़ जा तू, तू अपनी सित पे घर जा तू थुझे खातर लड़ जा तू, अपनी सित पे घर जा तू तू संचा जंगी, नहीं फिरंगी, नहीं फिरंगी तू संचा जंगी, नहीं फिरंगी, नहीं फिरंगी फिरंगी को राजकुमारी नहीं मिलेगी तू नो जालत दादीना बनू, मैंने निस्टनानी तरको कहानी कहानी आगे तुझे खुद नहीं आती और मुझे सुना रहा